नमस्ते दोस्तों मैं हूँ नेर्मला मेरे की चन में आपका बहुत बहुत स्वागत है सर्दियां आते ही मार्केट में बहुत अच्छी हरी मेथी मिलने लगी है लेकिन अपने कड़वे स्वाद के कारण हर कोई से खाना पसंद नहीं करता लेकिन आज मां आपसे शेर करने चारी हूँ मेथी का ऐसा नाश्ता जिसमें मेथी का कड़वा स्वाद तो बिलकुल आएगा ही नहीं और बड़े तो बड़े बच्चे भी से खूब चाह कर खाएंगे तो चलिए ये बहुत ही मज़ेदार हरी मेथी के वड़े बनाना शुरू करते हैं ये सुपर टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए हमें चाहिए होगी हरी मेथी तो यहाँ पर मैंने 300 ग्राम हरी मेथी को अच्छे से धोकर साफ कर लिया है और अब हमें से काट लेंगे तो काटने के लिए आप इसे चौपिंग बोर्ड पर इस तरह से गुच्छा बनाकर काटेंगे न तो बहुत ही आसानी से हरी मेथी कट जाएगी कोई भी हरी सबजी आप ले रहे हों तो काटने से पहले ही उसे धो लें हरी सबजी की खतम हो जाती है और दूसरा काटने के बाद हरी सबजी को दोना और विजादा मुश्किल हो जाता है तो पतेदार सबजीों को थोड़ी देर आप पानी में ही रहने दे इससे जितनी भी उसकी मिटी होगी वो नीचे तले में बैठ जाएगी फिर उपर से उस सबजी को लेकर अच्छे से एक बार फिर से साफ पाने से धोले इससे बहुत ही आसानी से हरी सबजी धोल जाती है तो चलिए बातों ही बातों में यहाँ पर मैंने हरी मिथी को अच्छे से काट करके तैयार कर लिया है तो अब ये हरी मेती जाएगी एक mixing bowl के अंदर और साथी मैं इस नाश्ते में प्याज का इस्तमाल भी करने वाली हूँ तो एक बड़ी size का मैंने प्याज ले लिया है और इसे इस तरह की पतली और लंबी slices में cut कर लेंगे प्याज डालना totally optional है लेकिन ये दिया प्याज खाते हैं तो फिर जरूर से इस्तमाल करें इससे इस नाश्ते का टेस्ट बहुत ही बड़ी आता है चाहिए तो आप प्याज की मात्रा बढ़ा कर भी ले सकते हैं अब प्याज को पतला और लंबा काटने के बाद इसकी जो कलिया हैं उन्हें ऐसे खोल लेंगे ताकि ये सारी एकदम खिली-खिली हो जाएं तो नाश्ते में evenly mix भी हो जाएं तो अब ये प्याज जाएगा mixing bowl के अंदर मिथी के साथ और अब हम ले लेंगे पोहा जिसे चिवडा भी कहते हैं तो आदा कप माप पोहा ले रही हूँ पोहे के जगट चाहिए तो आप एक उबलावा आलू भी ले सकते हैं पोहे से इस नाश्ते का टीस्ट और क्रिस्पि आप चाहिए यानि फूल रह यह है तब तक मैं दू हरीमिट्ज भी इस तरह से मोटी काट लूँगी और साथ ही ले लेंगे एक इंच अद्रक का टुकडा तो इसे भी इस तरह से मोटा मोटा ही कट कर लेंगे और फिर एक चोपर में या मिक्सी के जार में इसे डाल लें औ और इने के साथ हम एड़ कर लेंगे इसमें कुछ खड़े मसाले जिसमें मैं ले रही हूँ दू चमस साबो धनिया, एक चमस साबो जीरा और एक चमस सौंफ और साथी जो पोहा हमने धो करके रखा था वो भी देखे फूल कर सौफ्ट हो गया है तो अलग से मैश करने के बजा इसी चौपर में मैं पोहा भी एड़ कर लूँगी तो सारी चीजों के साथ यह भी ग्राइंड हो जाएगा तो सारी चीजों का हमें पीश्ट नहीं बनाना है इसे दरदरा ही रखना है तो यदि आप मिक्सी में इसे पीश रहे हूँ तो मिक्सी को पल्स मोड में चलाते वे सारी चीजों को ग्राइंड कर लें तो अब येस चीजे जाएंगी मिक्सिंग बोल के अंदर और साथी हम इसमें डालेंगी दू चमस सफेद तिल ये आप जरूर से डालें इसे नाश्ते का टेस्ट बहुत ही बढ़ी आएगा अब पाउडर मसालों में ले लेंगी एक चमस लाल मिश का पाउडर आदी छोटी चमस लेंगी हल्थी पाउडर और अब स्वात के अनुसा नमक भी ऐड़ कर लेंगी और साथी डालेंगे इसमें हरा धनिया तो एक मुठी हरा धनिया मैं इस तरह से बारे काट करके ले रही हूँ आप चाहें तो हरे धनिय की मातरा बढ़ा करके ले सकते हैं तो यहाँ पर यह कटावा हरा धनिया भी हम इसे में एड़ कर लेंगे और अब लास्ट में जाएगा इसके अंदर बेसन तो टोटल में एक कब बेसन का इस्तिमाल कर रही हूँ लेकिन पहले आदा कब बेसन डाल कर अच्छे से सारी चीजों को मिक्स कर लेते हैं तो नमक की कॉंटेक्ट में आती हरी में दीरे दीरे पानी चोड़ने लगेगी तो जो बेसन होगा उसमें बढ़िया मोईस्चरा जाएगा फिर ये बचावा आता कब बेसन में ओर डाल कर इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी और यदि आपको जरूरत महसूस हो तो आप इसमें 2-3 चमच पानी का इस्तमाल कर सकते हैं या फिर हरी मेती के साथ साथ बेसन की मातरा भी आप बढ़ा करके ले सकते हैं यदि आपको बेसन की कमी महसूस हो लेकिन यहाँ पर इस नाष्टे में मैंने हरी मेती का इस्तमाल ज़्यादा किया है और बेसन का इस्तमाल कम से कम करने की कोशिश की है तो देखे इस रहका एक डू बन करके तैयार हो जाएगा फिर हम हातों को तेल से ग्रीज करके इस रह से इनकी छोटी-छोटी कटलेट बना लेंगे तो पहले सारे पोर्शन को आप गोल करने और फिर ऐसे प्रेस करें तो बहुत ही आसानी से इसकी गोल-गोल कटलेट बन करके तयार हो जाएगी और ये कटलेट आपको ज़्यादा बड़ी भी नहीं रखनी है और ज़्यादा मोटी भी नहीं रखनी है चोटे चोटे पीस बना करके तयार करेंगे तो बहुत यह अच्छे से अंदर तक सिक भी जाएंगे और क्रिस्पी भी लगेंगे तो यहाँ पर सारी कटलेट मैंने बना करके तयार कर ली है तो अब भारी आती है इनको फ्राई करने की तो यहाँ पर pen के अंदर मैंने थोड़ा तेल गरम कर लिया है आप चाहें तो इन्हीं पूरा deep fry भी कर सकते हैं या चाहें तो थोड़ा सा तेल लेकर shallow fry भी कर सकते हैं तो यहाँ पर एक पैच इस तरह से हम fry कर लेंगे और इन्हें fry करते समय घैस का frame medium रगते वी ही fry करें तो इसे ये नाश्टा बिल्कुल भी ओयल को एबसॉर्ब नहीं करेगा और बहुत एच्छा क्रिस्पी भी वनेगा तो जब एक साइट से ये थोड़ी से पक जाएंगे तब हम इनी पलट कर दूसरी साइट से भी फ्राई कर लेंगे तो इस तरह से देखिए कैसे धीरे धीरे इनका लाल-लाल कलर आने लगा है तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी नाश्टा बनकर के तयार होता है तो आप जरूर से ये नाश्टा बनाना आपको बहुत पसंद आएगा और एक पार फिर से पलट कर मैं दूसरे साइट से इन्हें और भी अच्छा क्रिस्पी कर लेती हूँ तो ये देखिए हमारा फर्स्ट बैच प्राई होकर के तयार है और कटलेट देखने में भी बहुत संदर लग रही है तो ये एबसॉर्मेंट पेपर पर ना निकाल कर इस तरह की एक छलनी में निकाल देंगे क्योंकि ये बिल्कुल भी ओल का एबसॉर्म नहीं करते हैं तो ओली भी नहीं होंगे और छलनी में निकालने से ये लंबी समय तक ऐसे ही क्रिस्पी बने रहेंगे और अब हम second batch भी fry करके तयार कर लेंगे तो इस तरह से हमारा बहुती टेस्टी मज़ेदार सा नया नाश्टा बन करके तयार है वो भी हरी मेथी से जो खाने में आपको बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा और अब देखते हैं इनका crispiness तो हैना फ्रेंड्स कितने ज़्यादा क्रिस्पी वड़े जब की इनको बनाएवे मुझे काफी देर हो गई है तो आप इन वड़ों को हरी चटनी, टॉमेटो, कैचप या फिर चाय के साथ ते इंजोई करें खाने में बहुती मसेर के लगेंगे तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इससे लाइक करें, जदा से जदा शेयर करें साथी मेरे ऐसी और भी रेसिपी देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूले मैं फिर से मिलूंगे आपको एक ऐसी और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर, बाई बाई